ब्रह्मांड में आकाश गंगाएं 4,32,000 किली मिचल प्रती घंटा की रफदार से टकरा रही हैं इस से हर चीज छिन भिन्न हो जाएगे एक दिन हमारी आकाश गंगा के साथ भी ऐसा ही होगा अगर हमें अपनी गैलक्सी को जानना है तो पहले गैलक्सीओं की टकर को समझना होगा हमारे ब्रह्मांड की सबसे पेचंड टकरें गैलक्सियों यानि आकाश गंगाओं के टकराने से होती है टकर मानौस तर पर देखा जाए तो ये बहुत हिंसक होती है और अपने पीछे बरबादी और गरबडी छोड़ जाती है टक्कर जितनी बड़ी होगी तबाही उतनी ज्यादा मचेगी लेकिन एक बार प्रित्वे से बाहर निकल कर देखें तो इन टक्करों का स्तर इतना बढ़ जाता है कि कलपना करना भी मुश्किल है गेलेक्सियां आपस में टक्राती है लैक होई भीषण अगनी वर्षा करते हुए बुझ जाते है हमारी अपनी गेलेक्सी भी अपने सबसे नस्देकी पड़ोसी एन्रोमेडा से टक्राने के रास्ते पे बढ़ रही है खगोल शास्त्रियों का बानना है कि यही भीषण टक्रे हमारे ब्रहमान के विकास को आगे बढ़ाती है सिर्फ धीमी रफ्तार से चल रहे क्रमिक विकास का अधियन ही उन घटनाओं की जानकारी नहीं देता जिने हम देखते हैं बलकि कभी-कभी दो गैलाक्सियों के, दो ब्लैक होल के या दो तारों के बीच की प्रचंड टक्कर से भी ये परिनाम निकलता है कभी-कभी ऐसी भीषण दुरगटनाओं की वज़ा से भी कुछ अच्छे परिनाम निकलते हैं हमें इन हिंसक टक्करों के बारे में कैसे पता चला और हम तुत्विवासियों पर इनका क्या प्रभाव पढ़ता है टेक्नोलोजी की मदद से हम ऐसी बरबादी और विराश के दुष्चे देख सकते हैं जिनके बारे में हम सपने में भी नहीं सोच सकते और इस से हमें ये भी पता चलता है कि विश्व पर इनका क्या प्रभाव पढ़ता है हर तरह की अंतरक्ष की दुर्गटन ने ब्रह्मान के बारे में हमारी जानकारी बढ़ाई है सबसे बड़ी टकर विश्व के सबसे बड़े सदस्यों यानि आकाश गंगाओं के बीच होती है हम सोचते हैं कि आकाश गंगाओं की टकर से विनाश की बहुत बड़ी लहर शुरू हो जाती होगी तारे टकराएंगे, ग्रह चूर चूर हो जाएंगे और जीवन का हर रूप नश्टो हो जाएगा लेकिन क्या वाकई गेलेक्सियों की टकर का यही अन्जाम होता है गेलेक्टिक कोलीजिन का मतलब समझने के लिए पहले हमें गेलेक्सियों के आकार और संरचना को समझना होगा यह दरसल गैस, धूल, ग्रहों और तारों का समूव होती हैं बहुत सारे तारों का समूव गैलेक्सी तारों के शहर की तरह होती है, यह अन्गिनत तारों का समूव है जो अर्बों वर्षों तक एक साथ रहते हैं और इन्हें इन सभी का सामोहिक गुरुत्वाकरशन आपस में जोड़े रखता है हमारी गैलेक्सी यानि आकाश गंगा गैलेक्सी में 100-200 अरब सितारे हैं और ये लगभग एक लाख प्रकाश वर्ष चोड़ा है चक्र के एक सिरे से दूसरे सिरे तक यानि हम एक लाख प्रकाश वर्षों तक सफर करें तो मिल की वेपार कर सकते हैं कोई मुश्किल नहीं है है ना शायद हम एक प्रकाश वर्ष की दूरी मापकर इसकी शुरुआत कर सकते हैं एक प्रकाश वर्ष उस दूरी के बराबर है जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। रोश्णी तीन लाग किलो मीटर प्रती सेकंड की जबरदस तरफतार से चलती है। और अगर इसे एक साल के कुल सेकंडों से गुणा किया जाए तो ये लगभग सौ खरब किलो मीटर के बराबर होता है। यानि खगोल विज्ञान में दूरियां इतनी ज्यादा होती हैं कि हमें सिर्फ तारों के बीच की दूरी मापने के लिए प्रकाश वर्षों का इस्तेमाल करना पड़ता है। इसे दूसरे नजरिये से देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि रौष्ण की 297,600 किलो मीटर प्रती सेकंड से चलती हुई एक किरण को हमारी गेलक्सी के एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुँचने में एक लाख वर्ष लगेंगे। सूरे की साड़े चार अरब वर्षों की उमर में उसने आकाश कंगा के केंज की पलिक्रमा सिर्फ बीस बार पूरी की है। आरमबिक गेलक्सी चोटी थी हमारी आकाश कंगा के दस्वे हिस्से जित्में। विश्व के शुरुवाती गैलेक्सियां बहुत छोटी थी, बॉनी गैलेक्सियां थी, पर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, ये चोटी छोटी गैलेक्सियां मिलती गई, और बड़ी बड़ी गैलेक्सियां बनती गई, ये जुणने और फैलने की प्रक्रिया थी, ये कितने करीब थी चोटी गेलेक्सियां आपस में टकराई और निश्चित आकार की बड़ी गेलेक्सी बन गई आकाश गंगर यानि मिलकी वे गेलेक्सी जो हमारे सौर मंदल का घर है चक्र के आकार की है दूसरे आकार हैं अंडाकार और लेंटेकुलिल आकार दोनों का मिला गेलेक्सी के वर्गी करण का श्रे एद्विन हबल को देते हैं जिनके नाम पर नासा की महान अब्दरवेट्री का नाम रखा गया हबल स्पेस टलिसको मेरा खैल है हबल को बहुत मज़ा आया होगा वैसे भी इससे पहले कोई वर्गी करण था नहीं तो उन्होंने खुद से बनाया होगा हबल ने गेलेक्सियों के वर्गी करण की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी उठाई आपको दरसल क्या देखना होता है कि 90 फीसदी चीजों को समझ कर उन्हें वर्गों में बाटना है इसी लिए जो बिलकुल अजीब हैं उन्हें छोड़ देना है लेकिन बाक अगस्ट्रेन की तरह थी बरसों तक ये अजीब और गरीब आकार यूही दिखते रहे लेकिन सवाल फिर भी यही था कि ये अजीब आकार की गेलेक्सियां कैसे बनी होंगी क्या है इनका कोई संबंद कॉस्मिक टक्करों से हो सकता है उस वक्त ये विशे इतना बड़ा नह भाटने में थी फिर भी उन्हें लगा कि असमान आकारों वाली गेलेक्सियों के अल्दियन की ज्यादा जूरूरत है उनके ये काम करने के कई दशोकों बाद लोगों का ध्यान इस तरफ गया कि उन्हें भी असमान आकारों वाली अजीब गरीब गेलेक्सियों के बारे में कुछ करना चाहिए वाइग्यानिकों के मन में ये प्रश्ट उठा कि ये असमान गैलक्सियां ऐसी क्यों है एक से धान्त ये था कि ये बहुत बड़ी गरबड़ी और टकरावों का नतीजा है 20, 30 या 40 साल पहले ये विवाद बन गया कि क्या वाकई ये हाल ही में हुई किसी टकर के बाद का दृश्य था जैसा अभी दिखाई दे रहा है आज भी खबोल शास्त्री इस असमान बर्ग का अध्यन करते हैं असमान शेडी में सब शामिल हो जाते हैं इसमें वो छोटी गैलक्सियां भी शामिल है जिनकी गैस की परत में तारों के जन्म के कारण सुराख बन रहे हैं और इसलिए उनका आकार असमान है साथ ही इनमें वो गैलक्सियां भी है जिनमें तारों की आपसी टकर के कारण गर्णबड़ी का माहौल है यानि इसमें अलागलक प्रकार की कई गैलेक्सियों का समावेश हो सकता है कुछ असमान आकार वाली गैलेक्सियों का टेरह मेड़ा आकार गैलेक्टिक स्थर के गुरुत्वाकर्शन बलों के प्रभाव के कारण भी हो सकता है ब्रह्मांड के सबसे बड़े पिंड सिर के बल टकरा जाते हैं असमान आकार की गेलेक्सियां इस बात का सुबूत है कि सितारों की ये विशाल का इसमुह वाकई आपस में टकराते हैं और इस बात का दी सुबूत है कि हमारे ब्रह्मांड में विनाश और गरबडी का ये चक्र चलता रहता है मगर गैलेक्सियों के अंदर क्या कुछ गटता है और कैसे टकरे होती हैं आगे देखिए टकराते सितारे किस तरह पूरे ब्रह्मांड में इन दुर्गटनाओं के निशान छोड़ जाते हैं और फिर भी घगोल शास्त्री अब तक उन्हें टकराते हुए नहीं देख पाए असमान आतारवाली गैलेक्सियां इस बात पर सुरूट है कि गैलेक्सियां आपस में टकराती हैं पर क्या दूसरे अंतरक्ष के पिंड भी एक दूसरे से टकराते हैं हमारा प्रह्मांड एक बालवारी भी है और एक श्मिशान भी यहीं विशाल अंत्रक्ष पिंडों के बीच जंग भी लगातार चलती रहती है ज़रा एक ऐसे ब्रिश्य के बारे में सोचिये जहां प्रत्वी से लगभग तीन सो प्रकाश वर्ष दूर दो साथी सितारे एक ही कक्षा में लाखों वर्षों से चल रहे हैं वक्त के साथ ये दोनों जरा नस्दीक आ जाते हैं और लगभग रोष्णी की रफ़तार से एक दूसरे के चक्कर काट रहे हैं फिर धाय कुछ ही मिली सेकंड के अंदर ये नश्ट होकर एक ऐसी आगहत तरंग का संचार करते हैं जिससे प्रत्वी की आधी ओजोन पर अतनश्ट हो जाती है और समाप्त हो जाती है उसके रास्ते में आने वाली हर चीज खगोल भौतिक विदों के अनुसार अगर प्रत्वी के पास कोई न्यूट्रॉन तारा टकराता है तो उसके परिणाम ऐसे ही होंगे और इन वैज्ञानिकों के अनुसार तीन हजार प्रकाश वर्षों की दूरी बहुत ज्यादा नहीं होगी ऐसा भी एक विचार है कि प्रिथ्वी पर होने वाली एक या उससे ज़्यादा जीवन विनाशक घटनाएं ऐसे ही किसी टकर का नतीजा रही होंगी तारों की सबसे जबरदस्त तकरें अकसर न्यूट्रॉन तारों के बीच होती ही न्यूट्रॉन तारे उन पुराने विचाल तारों के अवशेश हैं जिनका इधन समाप तो हो चुका है गुरत्वाकर्शन की वजह से ये तूट के गिर जाते हैं इनके केंद्र में बहुत ही सघन गर्भ का निर्मान होता है ये इतना सघन होता है कि यहां इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन में धकेल दिये जाते हैं और वो न्यूट्रॉन बन जाते हैं इस तरह जो न्यूट्रॉन तारा बनता है वो किसी तारे का अवशेश या अस्थियों की तरह होता है लेकिन इन अस्थियों में अब भी कुछ जान बाकी होती है। और नियोट्रॉन तारे बनने के बाद ये आपसी गुरुत्वा करशन के कारण एक दूसरे की परिक्रमा करने लगते हैं और पाइनरी जोडी कहलाते हैं। लागों वर्शुन तक ये जोडी एक सेकंड में जाते हैं कि इनके घूमने के लिए कोई सपष्ट स्थाई कक्षा नहीं बचती। और अंत में जब ये एक दूसरे से टकराते हैं तब इतनी औरजा पैदा होती है कि हमारा सूरी अपने पूरे जीवन काल में इतनी औरजा नहीं बना पाता। मगर ये टकराओ इतने तेज ह प्रत्वी पर इस टकराओ को एक छोटी सी गामा किरण की बौचार या जी आर्बी की रूप में पहचाना जाता है। जी आर्बी ब्रहमांड में बहुती छोटी आवदी की बेहद शक्तिशाली घटना होती है। लेकिन वैज्यानिकों ने हाली ही में जी आर्बी का मतलब स चमक उठती हैं और हम पूरे आस्मान में हर वक्त गामा किरणों की तलाश करते रहते हैं। हमें लगभग पिछले 40 वर्षों से इनके बारे में जानकारी है। परमानों परीक्षन निशेद संदी अमरीकी राष्ट्रपती आईजन हॉवर ने शुरू की थी जिसकी वज़ा से परमानों इस फोटों का पता लगाने के लिए सैन ने सैटेलाइट बनाए गए। बायू सेना ने पहला वेला सैटेलाइट सन 1963 में रक्षे पित किया। गामा किरणों के शोधक लगे हुए थे। अचा कि ये कहीं न कहीं से तो आ रही है। धूमने के लिए ही बनाया गया था। वज्यानिकों को उम्मीद थी कि वो किसी जी आरबी को घटित होते हुए पकड़ पाएंगे। क्या जी आरबी अंतरक्ष की किसी टक्कर का परिणाम था। कॉम्टन गामा रे अब्जवेटरी ने हजारों गामा रे बरस्ट पकड़े और ये साबित कर दिया कि ये हर वक्त होते रहते हैं। पर सबसे अच्छी बात ये हुई कि ये गामा किरणों की बोच्छार को पकड़ते ही टेलिस्कोप द्वारा उस दृष्च की तस्वीरे खींचने का सबसे अच्छा उपाए था क्योंकि ये बहुत जल्द गायब हो जाते हैं। दरसलों जी आरबी कुछी दिनों में पूरी तरह आएब हो जाते हैं। एक सैटलाइट है जिसमें गामा किरणों का विशाल शोध की अंत्र है जो गामा किरणों की सही दिशा पहचान सकता है। गामा रे फ्लैश मिलते ही ये धर्ती को इसके स्थान का संदेश भेज देता है और फिर उसी दिशा में अपना एक्सरे टेलिस्कोप घुमा देता है। सन 2005 में स्विफ्ट ने एक ऐसी बॉचहार पकड़ी। फिर एक मिनट से भी कम समय में उसकी चमक को देखने के लिए अपनी दिशा बदल ली। उधर स्विफ्ट ने जी आर्गी के कॉडिनेट धर्ती पर लगे टेलिसकोप के नेटवर्क को भेज दी। इन में से एक टेलिसकोप पहलो मर परवट शिखर के पास सेंडियेगो कैलिफोर्निया में इस्थित है। पहलो मर अबजर्वेटरी ने इस डेटा को अपना हिसाग पिताब करके 12 अलग-अलग संस्थानों के साथ मिलाया। इन सब ने मिलकर छोटी गामा किरोणों की बोचार का कारण पहचान दिया। न्यूट्रॉन तारों की टक्कर। क्योंकि तारों की टक्करें सेकंड से कुछ घंटों तक ही चलती हैं इसलिए उनका जैरतर हिस्सा राज ही रहता है। असर टक्राव की घटना ज्यादा लंबी नहीं होती। इसी वज़े से कम से कम हमारे जीवन काल में ये बात संभव नहीं लगती की हम दो तारों को टक्राते हुए देख पाएंगे। पर हम इसके प्रभाव को जरूर देख सकते हैं। हाला की खगोल शास्त्रियों ने तारों को टक्राते हुए नहीं देखा है, फिर भी उन्हें पता है कि ऐसा होता है। क्योंकि तारों की इन हिंसक टक्रों के अवशेशों के परीच्छर से ये साबित हो चुका है। सिर्फ न्यूट्रॉन तारे ही हिंसा का नजारा पेश नहीं करते, छोटे शिशु तारे भी अंतरक्ष में तबा ही मचा सकते है। तारों का जीवन हिंसा से भरा होता है सिर्फ बाइनरी न्यूट्रोन तारों का ही नहीं लगबख सभी तारों का उनका निर्मान ही विनाश से शुरू होता है तारे का हलचल भरा जीवन परमानों बादल के खत्म होने पर शुरू होता है ये अंतर तारकी ये गैस का सघन इलाका होता है इस बादल से ही तारे बनते हैं, ग्रह नक्षत्र बनते हैं हमारा सौर मंडल भी इसी से बना था परमाणूँओं से बने ये बादल और बड़े होते जाते हैं क्योंकि इनके गुरत्वाकरशन से और ज्यादा गैस और कन इनकी तरफ खिषते जाते हैं इनकी सघनता इतनी ज्यादा हो जाती है कि ये तारे बन जाते हैं कभी-कभी कोई बाहरी बल जैसे परमाणूबादलों का टकराओ या सुपरनोवा से पैदा हुई आगहात तरंगे भी इन बादलों को दबाकर तारों में बदल देती हैं जैसे ही दबकर तूटते हैं इनका केंद्रिय भाग घना और घना होता जाता है और इनका गर्भ भी गर्म होता जाता है हाल के शोद से पता चला है कि पहला तारा बिग बैंग के 10 करोड साल बाद ही बना था इन आरमदिक तारों में से कुछ तो खगोल शास्तियों के अनुसार आज भी हमारी आकाश कंगा यानि गैलक्सी में मौझूद है आज शोद करताओं का ध्यान तारों के उन समूहों पर केंद्रित है जिने ग्लोबिलर क्लस्टर कहते हैं जो शोद करता तारों की टकर का अद्धेन करना चाहते हैं उनके लिए ग्लोबिलर क्लस्टर सही जगाए हैं सितारों के ये घने समूह इनकी बढ़िया रणभूमी होते हैं जैसे हम भीड भरे शहरों में रास्तों पर चलते वक्त लोगों से टक्रा जाते हैं उसी तरह तारे जब भीड में एक दूसरे के पास होते हैं तो वो भी आपस में टक्रा जाते हैं ब्रह्मान की सो अरब गैलेक्सियों में से हर एक में लगभग 30 गलोबिल अरसमूह हैं इससे हिसाब लगाने पर तारों की टक्रों की संख्या अंगिनत हो जाती है अगर आप विश्व की सारी गैलेक्सियों को गिन लें सारी सैक्डों सैक्डों अर्बो गैलेक्सियां और फिर पूछें कि इन में से कितने इलाके हैं जहां तारों की टक्कर हो सकती है तो ये आकड़ा बहुत बहुत बढ़ा होगा सन 1953 में खोजा गया एक बहुत ही चमकदार तारों का ग्लोबिलर समूर चालिस वर्षों से शोध करताओं के लिए एक पहली बना हुआ था उन्होंने इन अजीब तारों का नाम ब्लू स्ट्रैगलर रख दिया इन ब्लू स्ट्रैगलर के कुछ अजीब से गुण होते हैं इन्हें स्ट्रैगलर इसलिए कहा गया है क्योंकि समान आकार के दूसरे तारों की तरह ये अभी क्रमिक विकास के बाद वाले स्तर तक नहीं पहुँचे हैं इसलिए स्ट्रैगलर है और नीले इसलिए है क्योंकि ये समू के दूसरे मुख्य श्रेनी के तारों से ज्यादा गर्म है लगता है ब्लू स्ट्रैगलर तारों ने हमेशा जवान बने रहने का कोई नुस्खा ढूंग लिया है वैज्यानिक सोच में पढ़ गए हैं कि ये कैसे मुम्किन हो सकता है NASA का Hubble Space Telescope सन 1990 में ग्रह कक्षा में छोड़ा गया और इसने इस प्रश्ण का उत्तर देने में एहम भूमी का निभाई Hubble का resolution इतना बढ़िया है कि अगर आप New York से Tokyo तक देखें तो आपको दो प्रकाश बिंदू भी दिखाए देंगे इतना अच्छा resolution है इस टेलिसकोप का Hubble के लेंसों ने ब्लू स्टेकलरों की विस्तर तस्वीरे घीची जिससे वैग्यानिकों को उनके कई रहस से समझ में आने लगे यानि इन तारों को अलग अलग देख पाने पर फिर इनके बारे में सारी जानकारी जुटाए जा सके जिसे ये कितनी तेजी से घूमते हैं इनका वजन कितना है इनका तापमान कितना है वगएरा वगएरा खगुल शास्त्रियों को पता चला कि ब्लू स्ट्रेगलर का ज्यादा वजन, तेज घूमने की दर और उंचा तापमाद सिर्फ एक ही बात की तरफ इशारा करते हैं आज हमारा ख्याल है कि बहुत संभव है कि एक ब्लू स्ट्रेगलर दो सितारों के जुड़ने से बनाओ और ये मिलन शायद टकराओ के जरिये हुआ होगा सीधी टकर से, यानि दो सितारों के आपस में टकराने से या फिर हो सकता है ये दो तारे किसी बाइनरी सिस्टम का हिस्सा रहे हो जहां ये अपने केंद्री गुरत वाकर्शन के चारों तरफ चकर काटते हो उधारण के तौर पर मुक्ष श्रिणी का एक तारा लगबग आठ लाग किलो मीटर प्रती घंटा की रफदार से दूसरे तारे से जाटकराता है ये दूसरे तारे को खोदता हुआ आगे बढ़ता है जिससे गैस और मलबे की एक विशाल लहर अंतरक्ष में उचलती है तारे से टक्रा सकते हैं और ये उनके जीवन की एक खास प्रक्रिया होती है तारों के टक्राओं को एक सध्धानत से पूरी सच्चाई बनकर सामने आने में कई दशक लग गए लेकिन जहां तक गैलेक्टिक टक्रों का सवाल है उनमें आपस में टक्राते दारे तो एक ज़लक भर है अंतरक्ष में टक्रें द्वामान की सच्चाई है नियम है और ये टक्रें हर स्थर पर होती है धूल के उस छोटे कण तक जो अंतरक्ष में तैर रहा है हमारे अपने सौर मंडल में भी हमें जो भी ग्रह जो भी चीजें दिखाए देती हैं वो सभी टकरों के कारण बनी हैं धूल मिलकर रेद बनी, रेद से कंकर, कंकर से पत्थर, पत्थर से चट्टान, चट्टान से छोटे प्लैनेटेसिमिल्स, एस्ट्रोइड्स और फिर ग्रह यानि हमारे मून में भी टकराव हैं गैलेक्सियां बहुत हिंसक जगे हैं, ये तारों को जन्म देती हैं, उनका भक्षण करती हैं और फिर से उन्हें पुनर जीवित करती हैं गैलेक्सियां आपस में टकराती हैं और गैलेक्सियों में मौजूद कारी भी लेकिन क्या और भी ऐसी चीजें हैं जिनसे हम अंजाने ही टकरा सकते हैं अंतरक्ष की ये टकरें सिर्फ बड़े पिंडों की आपसी टकर तक की सीमित नहीं रहती कभी-कभी जबरदस्त उर्जा से भी टकर हो जाती है जानलिवा उर्जा ये जानलिवा किरने एक अतिविशाल रहस्तमई चीज से निकलती हैं जिसे ब्लैक होल कहते हैं वैज्यानिकों द्वारा डेथ स्टार गैलेक्सी ये मृत तारों की गैलेक्सी कही जाने वाले इस जगह से एक घातक क्विशार के रण पड़ोस की छोटी गैलेक्सी पर वार कर रही है दरसल होता यूँ है कि किसी ब्लैक होल से एक जेट तरंग निकलती है जिसकी रफ़तार लगभग रौशनी की रफ़तार जितनी होती है और वो जेट तरंग अपने रास्ते में आने वाले साथी गैलक्सी पर वार करती है जिससे उस गैलक्सी के पृत्वी जैसे किसी ग्रह पर रहने वाले प्राणी पर बहुत बड़ी विपत्ती आ सकती है नजदी के ग्रह जीवन हीन हो जाएंगे जो थोड़े दूर होंगे उनके वातावरन को बहुत नुकसान पहुचेगा ये वाकई अती विशाल ब्लैक होल के तरास से बचने वाले असाधारन गरह है सुनने में ये विज्ञान कथा लगती है पर ये एक विज्ञानिक सच्चाई है शुक्र है हमारी गैलेक्सी में नहीं बलकि ये विनाशकारी दृष्ष इस समय गैलेक्सी 3C 321 में चल रहा है जो हम से बहुत बहुत दूर है तकरीबन 1.4 अरब प्रकाश वर्ष दूर ये पहला मौका है जब खगोल शास्त्रियों ने एक ब्लैक होल को अपनी साथी गैलेक्सी पर जट प्रहार करते हुए देखा है लेकिन इस गटना से कई सवाल खड़े हो जाते हैं जिनमें सबसे पहला ये है कि ब्लैक होल क्या है और क्या हम प्रत्वी बाषियों को इसके म्रत्यू किरण से खत्रा है ब्लैक होल दरसलgrade गड़े नहीं होते बल्कि ये बेहद सघन और विशाल पैंड होते हैं ब्लैक होल इतने सगन होते हैं और इनका बूत्वा कर्षण इतना शक्तिशाली होता है कि इनसे कुछ भी बज के नहीं निकल सकता यहां तक की रोश्णी भी कई टेलिस्कोपों से एक साथ देखने पर ही इस अनूती चीज़ का पूरा चित्रन करना संभव हो पाता है पूरे एलेक्ट्रो मैगनेटिक स्पेक्टरिम से प्राप जानकारी की चानबीन करके ही हम ब्लैक होल का सटीक अधियन कर सकते हैं उस तस्वीर का एक हिसा इस टेलिसकोप से लिया गया था ये वी अले या वेरी लार्ज एरे न्यू मेक्सिकों में है वी अले एक रेडियो टेलिसकोप होता है जो 27 डिश एंटेनाओं से बनता है और हर एक का वजन 230 टन होता है ये एंटेना अंग्रेजी के वाई अक्षर के आकार में लगाए जाते हैं और वाई की हर एक बाजू करीब 20 किलो मीटर लंबी होती है वी अले खास तोर पर ब्लैक होल ढूमने में माहिर है जैसा कि एक हमारी अपनी गैलक्सी में मौजूद है ये सूर्य से लगभग 40 लाग गुना ज्यादा बड़ी चीज है और इससे कई तरह की घटनाए होती रहती है पर हमारे और ब्लैक होल के बीच मौजूद गैस और धूल के कारण विजिबल लाइट टेलिसकोप इन्हें नहीं देख पाते लेकिन वियले की रेडियो तरंगे पकड़ने के एक्षमता इन्हें अंतरक्ष के मल्बे के पार ढूमपाने में मदद करती है सिर्फ रेडियो टेलिसकोप और इन्फररेट टेलिसकोप से ही इनका अध्ययन किया जा सकता है जैसे रोश्नी वाले टेलिसकोप रोश्नी की तरंगों को इकठा करके तस्वीर बनाते हैं वही सिध्धान्थ हम रेडियो तरंगों में भी इस्तेमाल करते हैं आप्टिकल और शॉर्ट वेवलिंट इन इलाकों को अंदर से नहीं देख पाती पर रेडियो तरंगें ये काम कर सकती हैं और इस सुविधा की तरह लंबी तरंगें ये लॉंग वेवलिंट इस्तिमाल करने वाले खगुल शास्त्री इन इलाकों की गहराईयों में छाक सकते हैं जहां बाकी सभी तरंगें नहीं पहुँशती जब पदार्थ ब्लैक होल की अंदर की तरफ बहते हैं तो ये नाली में पानी जाने जैसा होता है ये नीचे जाते हुए गोल गोल चक्कर काटते हैं और घर्शन बलों की वज़े से गर्मी और रोशनी पैदा होती है ये रोशनी इतनी तेज और इतनी उर्जा पूर्ण होती है कि उससे एक्स किरने बन जाती है इस कुए में जब चीजें गिर कर गाइब होने लगी तब अठार्मी सदी के ख़बोल शास्त्रियों के लगा कि यहां कोई अद्रिश यतारा होगा सन 1783 में रेवरेंट जॉन मिचल ने बड़ी खुबसूरती से घटनाओं के क्षितिच का विचार पेश किया मिचल ने दिखाया कि अगर कोई बहुत बड़ी चीज है जिस से ज्यादा रोशनी नहीं निकलती तो उसकी एसकेप विलोसिटी रोशने की रफदार जितनी होनी चाहिए यह रोशनी को कैट कर लेगी और खुद अद्रिश हो जाएगी यानि अंधेरे में रहेगी यही घटना क्षितेज या इवेंट होराइजन का सिध्धान था एलबर्ट आइंस्टाइन के सहयोगी जौन वीलर ने पहली बार सन 1967 में सुझाया ये नाम ब्लैक होल तब तक ये सिर्फ एक सिध्धान था वाग्यानिकों को तो ये एहसास भी नहीं था कि उन्हें उनका पहला ब्लैक होल मिल चुका है इसका सुबूत थी एक्स किरने और ब्लैक होल द्वारा पैदा की गई अद्रिश उर्जा सन 1971 में एक्स किरनों का स्रोत एक विशाल नीले तारे में पाया गया सन 1971 में ही बाद में हम ये देखकर हैरान रह गए कि ये विशाल तारा इतना बड़ा था कि ये एक्सरे स्रोत के बड़ी तेजी से चक्कर काट रहा था इस तेज रफ़तार का मतलब ये हुआ कि वो एक्स किरनों का स्रोत हमारे सूरी से तीन गुना ज्यादा पड़ा था और इससे ये पता चल गया कि वो एक ब्लैक होल ही था शायद ब्लैक होल के अध्यन में सबसे बड़ा वर्दान नासा की एक और महान अब्जर्वेट्री चंद्रा एक्सरे अब्जर्वेट्री बढ़ने से मिला हमसे अकसर लोग पूछते हैं कि हम एक्सरे एस्ट्रोनामी जमीन से क्यों नहीं करते क्योंकि जाहिर है टेलेस्कोप को अंतरिक्ष में भेजने में जोखिम और खर्च भी ज्यादा है और ये ज्यादा चुनावती पूर्ण भी है दरसल प्रित्वी का बातावरन एक्स केर्णों के लिए अनुकूल नहीं है ये सितारों और दूर दूर की गैलेक्सियों से आने वाली एक्स केर्णों को रोग देता है इसलिए अगर एक्सरे एस्ट्रोनामी करनी है तो अंतरिक्ष में जाना होगा और चंदरा अब तक का स चीजें, सुपरनौवी बनकर फूटते हुए तारे, बड़ी-बड़ी गैलेक्सियों की टककर और इसी तरह की विश्वेस्तर की दुर घटनाओं का अध्येयन करने में चंदरा बहुत कोशल है जब भी कोई बड़ा पिंट बहुत गर्मी पैदा करता है तब एक्स किरणो का भी संचार होता है न्यूट्रान तारे और ब्लैक होल सूरी की एक्स किरणों के मुकाबले एक लाख गुना ज्यादा शक्तिशाली एक्स किरणे पैदा कर सकते हैं चंदरा ने डेथ स्टार गैलेक्सी में चल रही घटनाओं के बारे में जानने में खगोल शास्तियों की बहुत मदद की। एक बार डेथ स्टार जेट द्वाला पड़ोसी गैलेक्सी नश्ट किये जाने के बाद फिर से तारों और ग्रहों के जन्म का नया सिलसला शुरू हो जाता है। ये सारा खेल विश्व के जीवन और मरण के चक्र का एक हिस्सा है। ये पूरे विश्व में अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को हजम करते हुए नहीं गुमते। बलकि ब्लैक होल की आखरी विरासत से जन्म का आरम भी होता है और जीवन का विनाश भी। हमारा सौर मंडल अब तक तो इन मृत्यू किरणों से बचने में सबल रहा है। पर वो एक विशाल गैलेक्टिक विपत्ति की तरफ भी धकेल दिया गया है। दूर भविश में कहीं हमारी मिलकी वे गैलेक्सी और उसकी पड़ोसी गैलेक्सी एन्रोमेडा आपस में टकराएंगे। पर क्या ये टकर नई उत्पत्ति का स्रोत होगी या फिर विनाश की। लेकिन इस तरह की गैलेक्टिक टकर का क्या मतलब है। लगता है हमें सबसे ज्यादा खत्रा उन थर्बो न्यूक्लियर रियक्टर से टकराने से हैं जिने हम तारे कहते हैं। अगर कोई तारा हमारे सोलर सिस्टम के काफी पास हा जाए तो वो हमारी तरफ कॉमेड भीज सकता है। और अगर ज्यादा पास आ गया तो वो प्रित्वी की सूरी की परिक्रमा की कक्षा को बिगाड सकता है। और इससे जीवन का अंत हो जाएगा। क्योंकि इससे या तो सारा पानी भाब बनके उड़ जाएगा या जम जाएगा अगर हम सूरी से दूर धकेल दिये गए। और जो जन्म से अलग-अलग होती हैं वो मिलती नहीं बलके और दूर चली जाती है। रिसीडिंग वेलोसिटी को पलट दिया और इसलिए अब ये दोनों गैलक्सियां एक दूसरे की तरफ बढ़ रही हैं क्योंकि उनके बीच आपसी आकरशन है। ये आपस में टकराने वाली हैं। लगता है ये सीधे एक दूसरे की तरफ बढ़ रही हैं और ये हमारे लिए काफी गंभे स्थती है। एंडुमेडा गैलक्सी अगले पाँच अरब वर्षों में हमारी मिलकी वे गैलक्सी से टकरा जाएगी। लेकिन भविश में होने वाली इस टकर का क्या सुबूत है। एंडुमेडा से आने वाले प्रकाश संदेश इसके बढ़ते कदमों का सबसे तगड़ा सुबूत ये वही चीज है जो आतिश बाजी को रंगीन बनाती है। किसी खास रंग को देखे तो आप जान जाएंगे कि वो लोहे या ऑक्सिजन या गंधक की वजह से है। आपको पता होता है कि वो कौन सा रंग होना चाहिए। फिर आप मिला के देख सकते हैं क्या वो नीला है या पिर लाल। अगर वो नीला है तो शायद वो सीधे आपकी तरफ आ रही है और अगर वो लाल है तो इसका मतलब वो और दूर जा रही है। आप अगर एंडरोमेडा गैलक्सी को देखें तो उसका नीला रंग बदल गया है और वो कई सौ किलोमीटर प्रती सेकेंड की पहबना हो ऐसा भी नहीं है तो फिर दो अरब साल बाद जब ये दोनों गैलक्सियां एक दूसर की तरफ बढ़ने लगेंगी तो क्या होगा। गैलक्सियां इतनी बड़ी होती है और इनके बीच की दूरी इतनी ज्यादा होती है कि इनमें टक्कर के शुरू से अंत होने त टक्राओ की जो भी जहलक मिलती है वो असल में बहुत लंबी श्रिंखला की एक छोटी सी कड़ी के समान होती है और ऐसी सिमुलेशन से हम इन अलग लग परिस्तियों को जोड सकते हैं ये देख सकते हैं कि कैसे ये पास आती हैं कैसे जवार की उंची लहरे उड़ती हैं और सिमुलेशन में टक्राती गेलेक्सियों में देखे गए सारे पदलावों की नकल दिखाए गए उनका पूरा गटना क्रम हर एक चरण की बारीखियां गेलेक्सियों के पास आने से आपस में मिलने तक ये टूम्रे सीक्वेंस कहलाती है आज फ्रैंक समर और बाल्टिमोर मेरी लैंड स्थित स्पेस टेलिसकोप साइंस इस्सिचूट के ख़वल भौतिक विदो ने अत्यादुनिक विज्वल इफेक्ट प्रोग्रामों और कम्प्यूटर के बैंकों की मदद से इन गेलेक्टिक टक्रों को संकुचित करके प्रत टाइडल लहरें उठती हुई दिखाई नहीं देती। मुझे इस चित्रन को देखकर ये बात बहुत अजीब लगे। टेल कहते हैं। ये नाट की द्रिश्य टकराती गेलेक्षियों की तस्वीरों में भी देखा जा सकता है जैसे एंटना आई गेलेक्षी और माइस के बीच। खगोल शास्त्रियों का अग्माना की एंड्रॉमेडा और मिल्की वे की टकर भी ऐसी ही कटाव के चरण से गुजरती हुई आगे बढ़ेगी। ये टाइडल टेल दरसल आकाश गंगा की बाहरी पर्तों के तूट कर बिखरने का नतीजा है। हमारी आकाश गंगा एक पतली, कमजोर, नाजुक सी गैलेक्सी है। और अंड्रॉमेडा हमसे काफी बड़ी गैलेक्सी है। तो इसके गुरत्वाकरशन के घेरे के शक्तिशाली बल आकाश गंगा को चीर देंगे। लेकिन जब दो अरफ वर्षों के बाद ये दोनों गैलेक्सिया नस्दीक आएंगी, तब ये दुश्चित, टक्राओ कम और पेंडूलम का जूला ज्यादा लगेगा। तो कि मुमिन्टम इन गैलेक्सियों को एक दूसरे से आगे निकल जाने देगा और गुरत्वाकरशन इन्हें फिर नजदीक ही चलाएगा। ये आगे बढ़ती जाएंगी क्योंकि इनकी गती इन्हें आगे ले जाएगी और जब ये एक दूसरे से दूर निकल जाएंगी तब अंड्रॉमेडा गैलेक्सी और आकाश गंगा गैलेक्सी धीमी पड़ जाएंगी। उनके बीच मौजूद गुरुत्वा करशन की वज़से उनकी रिसेशनल वेलासिटी धीरे धीरे कम होती जाएगी। और आखिर में वो पलटकर फिर एक दूसरे के करीब से गुजरेंगे। और फिर जब दोनों की टकर होगी तब इन सारे तारों की कक्षाएं बिगड़ जाएंगी। उसके बाद जो आकार बनेगा वो बीच में अंडाकार होगा और ये लंबी टाइडल टेल अरबों वर्ष के बाद फिर इनकी तरफ खिची चली जाएंगी। आप देख सकते हैं यहां कैसे आपस में ये मिल गई है और इस वक्त दोनों का एक ही मध्य भाग है। अब भी कुछ टाइडल टेल बागी हैं जो वक्त के साथ साथ फीकी पड़ जाएंगी। और अगर हम इसे और बाहर की तरफ ले जाएं तो हमें ये एक ही चीज की तरह दिखेगी और तब ये एक ही बड़ी सी अंडाकार गैलेक्सी दिखाए देगी। इक्रिमा करते गैलेक्टिक गर्ब आपसी आकर्षर में बल्दे हुए हैं लेकिन क्या ये खूबसूरत तस्वीरें उस विनास को छिपा रही हैं जिसमें आपस में टकराते तारे गह नक्षत्र और चान चूर चूर होकर अंतरक्ष्ट की धूल बन जाएंगे। इनके एक दूसर में समाने पर इस बात वे कितने आसार हैं कि प्रत्वी टकरा कर चूर चूर हो जाएगी। खगोल शास्त्रियों के अनुसार ये संभावना बहुत कम है। हर एक तारे के आसपास हमारे सौर मंडल की तरह कुछ ग्रह होती हैं। इनके बीच की दूरे भी बहुत ज्यादा होती है। इतनी ज्यादा कि किसी भी एक ग्रह के दूसरे से टकराने की संभावना ना के बराबर होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्रत्वी को जरा भी खत्रा नहीं है। लगभग दस फीसदी आसार हैं कि प्रत्वी अपने सौरे और बाकी के सौर मंडल के साथ उचल कर इन टाइडल टेल के साथ बाहर चली जाएगी। और फिर हम बहुत दूर चले जाएंगे तब हम अपनी गैलेक्सी का विहंगम द्रिश्य देख पाएंगे। यानि तब हमें अपने आस्मान में क्या दिखाई देगा ये इस बात पर निर्भर होगा कि हमारे सौरे की कक्षा टकर के बाद कैसे बदलती है। तारे और गहर बिना किसी हादिसे के एक दूसरे के नस्दीक से गुजर सकते हैं लेकिन गैस नहीं। गैलेक्टिक टकरों का असली प्रभाव टकराती गैसों के कारण देखने को मिलता है। एंड्रोमेडा और आकाश गंगा दोनों में काफी गैस मौजूद है। यानि ये गैसें आपस में टकराएंगी और इससे बहुत बड़ा आगहात पैदा होगा। इससे फौरण बहुत सारे तारे बन जाएंगे और हमारे पास शाय दस अरब नए तारे बन जाएं। इसी को हम स्टार बर्स्ट कहते हैं। और ऐसे अचानक टारों का जन्म होना गैलेक्सियों के आपस में मिलने का संकेत हो सकता है। यानि अगर हम इन गैलेक्सियों के अंदर मौजूद किसी ग्रह पर होते तो रात को आस्मान बहुत ही शांदार होता। खास कर तब जब स्टार बर्स्ट चल रहा हो। तब आस्मान उन विशाल तारों की आतिश बाजी से जगमगा उठेगा जिनका जन्म हो रहा हो। ये बहुत खतरनाक नहीं होना चाहिए अगर आप उन्हे लाकों के बहुत करीब ना हो जहां नए सितारे बन रहे हो। लेकिन जब दो गैलक्सिया मिलकर एक अंडाकार गैलक्सी बनाती है तब तारे बनने की रफतार धीमी पढ़ जाती है। प्रक्रिया बहुत हिंसक होती है और इस दोरान गैसों के ब्लैक होल में जाने से एक बहुत ही चमकीले ग्विसार का निर्माण हो सकते हैं। मगर प्रित्वी को मिलकीवे और एंड्रोमेडा गैलक्सियों की टक्कर के दोरान जो सबसे बड़ा खत्रा है उसका इस गैलक्टिक टक्कर से कोई संबंद नहीं है। जब नहीं गैलक्सि का जन्म हो रहा होगा तब हमारा सूरी गिन रहा होगा अपने आखरी घडियां। जीवन चक्र का उधारन तारों पर बिलकुल सही बैठता है यकीनन इनका जन्म होता है और ये तब होता है जब ये हाइड्रोजिन को हीलियम में बदलकर उर्जा पैदा करते हैं। फिर इनका वयस्क जीवन आता है जब ये फूल कर बड़े हो जाते हैं और थोड़े ज्यादा चमकी ले भी और फिर जीवन के आंत में तो इनमें जबर्दस बदलाव आते हैं। ये प्रित्वी पर मौजूद जीवन के लिए अच्छा नहीं होगा। प्रित्वी अपने समुद्र खो देगी, अपना वातावरन खो बैठेगी और फिर यहाँ जीवन नहीं बच पाएगा। अगर हम तब तक बच पाए, भविश्य में दो-चार अरब वर्षों तक रहे, तो फिर या तो हमें पड़ोस के सितारों पर उपनिवेश बस्तियां बसानी होगी, या फिर अपने तारे से दूर कहीं कोई कृत्रिम ग्रह बनाना होगा ताकि हम सुरक्षित दूरी पर बिल अगर भग एक खरब तारे होंगे और इन तारों के अपने ग्रह होंगे, अगर इन में से बहुत छोटी संख्या पर भी जीवन के लिए सही माहौल हुआ तो ये आंकड़े इतने विशाल है कि हमें ये मानना ही पड़ता है कि मिलकॉमिडा नाम की नई गैलक्सी में कही जग और मृत्यू का है तारों, ब्लैक होल और यहां तक की गैलक्सियों के बीच होने वाली ये टक्करे उन बहुत से हिंसक घटनाओं का उधारण है जिनके बाद इनका सुरजन नए रूप और नए आगार में होता है